हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बहुत थंगामा करेंगे जिसे लोगों को याद रहें कि उनकी बेटी के फिल्म रिलीज हो रही है इसे देखकर तो हम लोग भी हिल लिया है एक मुर्दा अचानक सामने आगा जमीन में गड़ा था इन्हीं में से किसी ने उस आदमी को मारा था 20 साल पहले आज हम दोने के लिए ये बहुत खुशी का दिन है क्योंकि आज हमारी बेटी फिल्म की दुनिया में कदम रख रही है हमारे लिए इससे बड़ा दिन और क्या हो सकता है इनका तो मुझे नहीं पता लेकिन मेरे लिए जो खुद एक बहुत बड़ी आक्ट्रिस रह चुकी है मेरे लिए तो ये दिन फिर से फिर से शुरू हो गई बेटी का फंक्शन है तुम्हारा ने लगता है मेरे दोस्तों ने सर्प्राइस पार्टी दी है पर मुझे यहां बुला के सब गायब काहा हो गए कोई नजर क्यों नहीं आ रहा है यहां तो सब एक्टर्स जर्नलिस्ट और मॉडेल से दिखाई दे रहे ठीक है थोड़ा इंतजार कर लिता हूं अब सुन भई प्रिश्रिता वो आदमी कौन है तुम असे चानती हो नहीं मैम मैं तो नहीं जानती है सब्सक्राइब एक्टी पड़ी अच्छी है हमारी पाटी है सिर आपकी मैने सोच मेरी पार्टी है और अप तो नाराज हो गोई मैं तो मज़ा कर रहाता है और था से निविटेशिक ब्सक्राइब एक कार भी गुष्टीछ युष्टी आपकी अल्ग के विविगे वाफ मेंक्ने नाराद कर दा कर दें। केक काटे, शाहते, चलिए, आज़े, आज़े. अरे, यह क्या हो रहे वहाँ? अरे, यह क्या हो रहे बार-बार वहाँ? एया? किसी और profits के लिए पुर्ड़ी? इया बार के उटलोंज कियो गय रहे है? मैंनेजर? कॉन है यह? मैंनेजर काँ है मैंनेज़र! यह… ये सब क्या हो रहा? यह बार बार रहा से बलोंज क्यो गय रहे? मैं थी कर्तेता, मैंनम वह इस वाक्राइब कर देचा वारा को है? कोँ अगेड को क्या है जी मैंनीजर मानीजर क्या प्रॉब्लम िैक? यस मैं मैं मॉम आपका हाल हां जोरी हो गया कार्ट्स केर्ण तक किया बंक गले लिखें आप लोग यहीं रोके रहेंगे कोई यहां से नहीं जाएगा, please सब की तलाशी होगे लगता है मैंने यहां के बहुत बड़ी गल्टी किये दोस्तों नहीं मिले ACP साब मुझे कच्चा चबा जाएंगे यहां से निकलना पड़ेगा फक्रो इसे, रोको रोको फक्रो इसे, फक्रो इसे, फक्रो इसे, यहां ले करा यहां है? मुझे इस आदमी पर पहले से इशक था तो यह वैसे भी बिद बुला, इस पार्टी में आया है पुलकित, इसकी तलाशी लो देखो, मैं तलाशी नहीं दूगा यह मेरी इंसल्ट है तलाशी तो तुमें देने ही पड़ेगी तुम सब की तलाशी लो, लेकिन में नहीं दूगा मैं चोर लगता हूँ अपको अगर तुम चोर नहीं हो तो तुमें तलाशी देने से क्या डर? पुलकित, इनकी तलाशी लो ले लो, आज़ाम से ले लो छोर तुमें शुमें लेल, ये खुलकित, अज़ाम में ते उम दूक है अज़ाम व्यक्ट कामा। इस की थे है, ये भ्रेस्लेट इसके पास था तो हार बीशी के पासों अज़ाया होगा पुलकित, इनकी तलाशी फिर्से लो कर लोगों को मालूम निए मैं को नुट नुट एक राटिए ने यह तो मैंस ने ने बता ऊथ जो आप अजय को ऊथिए नुट नुट अब सबस्ट्रम पर अपने बुलाएं बेखिर मैं जा अटियों उस दीन मां जी कही बाते आपको बुरी लगी होगी दरहसल पहले मुझे लिए आपे बहुत कुछ आया था अब मैं क्या करूँ अब एक एसी पी होने के नाते मैंने एक मुझेवन कुछ नजा दी मैं आप एक वाला करता हूँ आपके पती के लिए मेरे तरद से जो भी हो सके ज़रूर करूँ आप कि अब रडिक्स को अब रडिक्स को अब पूल कि कम सब्सक्राइब कर दो कि अब कि अब चाहें कितनी बड़ी सुपरस्टार को ना हो अपने किसी मेहमान पे इस तरह से चोरी कल्जाम लगाने का आपको कोई अख नहीं देखिए सबसे पहले तो ये बिन बुलाए मेहमान और दूसरी बात है कि कि इनकी जेब में से ब्रेसलिट निकला है उसके बारे में चाहें आपको посмотреть इसके बारे में तोiasmaya पता ही नहीं है अगर आपको यकिन या था तो आप अपिन से प्रेडिक सर ठीक है रहे हैं सर इन्हें कोई फसा रहा है प्रेडिक सर तुमने मुझे ब्रेसलेट के बारे में क्यों नहीं बता है यह लोग सच बोल रहे हैं सर यह बात तो सच है कि ब्रेसलेट मेरी जेब में से मिला है लेकिन सर यह भी सच है कि ब्रेसलेट मेरे नहीं चुरा है सर किसी ने मुझे फसा है सर दरूपी यह थे नहीं अब आपको क्या कहना है सर अरेस्ट करें अपने आफिसर को मुझे मेरा हार हर कीमत पर चाहिए जवार ले बहुशन के माते साना हमार एक इमानदर ओफिसर के उपर चोरी का घटिया इल्जाम लगा रही है इस वर मेडिया यह होचूद है कल को यह खबर मेर्स मसाला लगा के सब्जे का छाफ दें यह जो चोरी का इल्जाम फ्रेडिक्स पर लगा है हम उसे मिटा कर रहेंगे असली चोर को हम किसी भी हालत में पकड़ लेंगे अन्यी अबर्दी अपके लगा अच्छी तरह से तलाशी ने लिए अभी जए देया कुलब की अच्छी तरह से तलाशी लो देखो गोना कोना चान्द मारो और यह जितने भी लोग मौजद है उन सब के तलाशी लो एक जापसर मुझे मेरा हाल किसे भी कीमत पर चाहिए आप लीज समझने की कोशिश करिये वो वो मेरा पुष्टै नहीं हा रहे हैं शायला जी हम आपसे वादा करते हैं आपका हार हम ढूट करी रहेंगे सर आदे खलब के अची तरह से तलाशी ले लिए सर यहां पर मौजद जितने लोग हैं उनकी भी तलाशी लिए पर हार कहीं नहीं मिला सर इनके इसाब से हार चूरी होते ही बाहर जाने के सारे दर्वाजे बंद कर दिये थे कोई आदी बाहर गया भी नहीं बहुत अजीब आत है सर ऐसा लगते जैसे हार हवा में उड़ गया साब अब एक हाँ यह देखे थे तो खून है क्या आगे भी है देखते है अरे खून के दान खायब हो गया पहले यह हार की चोरी और अब यह खून के निशान कहीं किसी का खून तो नहीं हो गया मशूर एक्ट्रेस शेहला जी की बेटी तिया के फिल्म लांच पार्टी के दौरान उनका बहुत महार चूरी हो गया है पार्टी में सी आइडी ओफिसर फ्रेटिक भी मौचूरी तुम तो कह रहे थे कि तुमने पीना छोड़ दिया अगर इसमें लिखाए कि तुम दारू पीकर जमीन पर किर कहते हैं सब जूटे सब जूटे सब जूटे सब अगरी मुझे अपने साथ ले जाते तो सब कुछ ठीक होता सब तू आग मत लगा अर्यार मैं पिया हुआ नहीं था फूट जूस पिरे से कोई तुम नहीं होता सब जर्दो होने के बाद इग्जाक्ली जळी क्या हो उसे किसी ने मुझे धक्का दे धिया धका मारा किसने मारा थकए कुछ याद है अब पता नहीं शाएद को लड़की होगी सिथ अड़ड़की अलरा अगरिसत floss counselors इस इस ने तक्राए के बता है अब हो़िख में आखे और ठीक से याद करके बताओ ये-जो लीची है वो तुम से टक्राई के इसे है सब्सक्राइब में अंधेरे में किसी न मुझे धग्का दिया और उसी टाइम मेरे नाथ में बहुत जोर से बीची आइसक्रीम की खुश्भू खुश्भू घुश्भू थी हां सर, हनड्रेड परसेंट और आपने तो पीरह की थी सर. एट उक ठूक तूप ठीक ठीक है, Frederick ठीक है मैं तुमारी बाद पर शिवास करता हूँ अभी जी तेक काम करो शेहर में जतने भी आईस-क्रीम पालर्स और रेस्टरोईंट से सब में जाकर लिची आइस क्रीम खाओ और फ्रेडरिक्स को सिर्फ सुनाओ पता करो साहबजादे को कौन सी कुछबू आई थी सेर प्रेडरिक्स तुरह देखो सर यही है यही वो लीची आइस क्रीम के खुश्बू है जो मुझे पांटी में आई थी सर कल वो फिल्म हरोइन शैला के फंक्शन में आप इने बेजी थी आइस क्रीम हां जी हां सर सर एक मिनट मैं उसे बुलाता हूं जो आइस क्रीम लेकर गया था रमन रमन इधर आना जी सिर्फ यह लोग सिएटी से आएं तुम्हें ढून रहे हैं सियाइडी आप जरा इस तरफ आई है आरा है आप चल्दे है यह क्या कर रहा है सर यही आदमे है यही है तो तू नहीं वो प्रेस्लेट इसके पॉकेट में अधर मेरे से अंधर मेरे से छोड़ दीए मुझे माफ कर दीए मुझे किसी ने पैसे दिये थे किसने कुछ ने वो कौन है वो साहिदा मेरे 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 कि रोइन उनकी सेकरटरी प्रशीता मेरे इसे देए थे पैसे कमाने के लिए आप लोग अपने अख़़ार में कुछ भी चाप देंगे हां मैं आगे से आप लोगों को नहीं बुलाने वाली हूँ समझे आप लोग प्रितिशा जी अरे आप लोग ऐ आइस क्रीम कहा से आई है आइस क्रेम आइस क्रेम आप लोग अच्छा तुम्हें नहीं पता हम लोग क्या कह रहे हैं देखो रहां पकड़ा गया है अब तुम अपना मूझ खोलो हमारा रादा किसी को नुकसान पहुचाने का नहीं था प्रेसलेट का चोरी होना लाइट का जाना यह सब एक नाटक था नाटक? ऐसा नाटक? सर दिया की पबिसिटी के लिए हम लोग चाहते थे के दिया मेडिया में चाही रहे मेरे जैसे एक बड़े C.I.D. ओफिसर की हमें बहुत पॉच्शे हुआ है समझे लेकिन सर हमें यह पता नहीं था कि वह ही रो का हार सच में चोरी हो जाएगा मतलब यह हार की ओचे होना यह यह तो लो यह ही ठा़ जांब यह यह फिल्म भाले भी पबिलिसिटी के लिए ना जाने क्या क्या करते हैं और कुछ नहीं तो पार्टी रगदी अपना हाथ चोरी करवा दिया और ब्रेसलेट हमारे ओफिसर फ्रेटीस के जेग में रखवाते हैं सर्व यह लोग अपनी जूल्गी को फेके चुराएं या कुछ भी करें लेकिन एक CID ओफिसर को फसाने की क्या सरुवत है तरेफ लागए एकदम तरेफ से बोला तो मेरा तो मुर्गा बन गया बिनावात के पर हर बार ऐसा की होता है कि आप ही फच जाते हों सर देख भाई वह ऐसा है जब तक लॉटरी का टिकिट खरीदे का नहीं तब तक तेरी लॉटरी का भी लगे की नहीं सरुजे सर मैं आपके फचने की बात कर रहा हूं लॉटरी की नहीं फ्रेडिक्स ये विवेक तुमारी इज़त का फालुदा बना रहा है, बताओ से वहाँ पर क्या हुआ था अब क्या बताओ सर, सब लोग तालिया बजा रहे थे, मैं भी बजा रहा था मतलब गिरने तक फ्रेडिक्स तालिया बजा रहा सर, तीन बार केक कटा, तीन बार टालिया बज्या और तीनो बार गुबबारे उपर से नीचे आ का तूमने? कुड़ आ उपर से नीचे आ ए? हान, सर. सरे तो वहां पर गुबबारे लटके हुए थे जो आचानक नीचे आ गया है सर, कही यह हाद या मैं भी वही सोच रहा हूँ जो तुम सोच रहे हो फिर से सेंचुरी गोल्ड क्लम में चलते हैं यह हॉल उस पार्टी के बाद बंदी है ना किसी ने खुला बोला तो नहीं और यह विषखा उस दिन पार्टी का सारा अरेंजमेंट इन्होंने किया था पिशा का यह गुपबारों का क्या चक्कर है सुनाय कि गुपबारे तीन तीन बार उपर जाकर नीचे आ गय थे और नीचे आ गये ऐगे थे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ गुबारों में गैस भरकर उन्हें नायलॉन के धागे से बांदकर उपर छोड़ा था फ्रेडी, जब ये शाइला का हार चोरी हुआ था तो इसाइला कहा खड़ी थी? शाइला, सर उन्हें यहां खड़ा था शाइला का जब हार चोरी हुआ तब शाइला यहां खड़ी थी, और गुबारों में गैस भरकर उन्हें नायलॉन के धागे से बांदकर उपर छोड़ा था अविजेत, यह सर सरे शेंडिलेर का यह कुछ चक्कर है सर तो गयास के बलून्स बार बार उपर से नीचे गिर रहे हैं तो हो सकता है जिसने भी अंदेरे में शाइला का हार चुराया उसने वो हार उस नायलॉन के धागे में बांद कर जैसे ही हला हुआ, आर लोग नीचे धून रहे थे हार उपर किसी नसर गई हार उपर ही लटका हुआ था मैंने जिस सर पार्टी खतम अने के बाद यहाँ पे कोई और आया था च्या नई सर, सिर्फ हमारे कलब के साफ सफाई करने वाले लोग ही आये थे और कोई नहीं साफ सफाई करने वाले लोग सर, ये लोग उस दिन आये थे ये सुरेश, पंकच, जीतंद्र, सुधीर और रमेश का है रमेश तो आज काम पे नहीं आया था वो कल रात को उसका फोन आया था जी सर, ये उसी का तो काम है उस दिन पार्टी के बाद भी उसी ने जुमर साफ किया था और बहुत टाइम लगाए था उस दिन इसका मतलब सर ये है कि रमेश ही आखरी आदमी है जो हाल से सबसे आखिर में निकला था फिर क्या हुआ तुमें कुछ मालू में फिर क्या हुआ ये तो नहीं मालूम साफ लेकिन हाँ, बाद में वाच्च मैन ने बताया कि रमेश यहां से किसी गाड़ी में बैठ कर गया साफ क्या? रमेश गाड़ी में? लेकिन उसके पास तो गाड़ी है ही नहीं अभी जी लगता ये गाड़ी उस हार चुड़ाने वाले की है असली चोर की रमेश का एडरेस दो हमें हम लोग क्याड़ी से हैं हमें हम चोब इस बात करनी है घर पे आया है वो? जी, वो तो घर पर नहीं है वो तो गाउँ चले गया गाउँ चले गया? अचानक लेकिन किसली है? जी, वो जमीन का टुकड़ा गिरवी पड़ा हुआ था उसे चुड़ाने गए है तो अचानक कहीं से बहुत पैसे मिल गया होंगे है? जी, हाँ, दो लाग दो लाग? जो अंदर जाके देखो, मैडम साच बोल नहीं कि नहीं ये पैसे आये कहां से? जी, सच तो मुझे भी मालूम नहीं सर वैसे मैंने पुछने की बहुत कोशिश की लेकिन जिस दिन वो पैसा लेकर घर आये थे बहुत परिशान लग रहे थे अभजी, कोई नहीं है तेखिया, एक बहुत बड़ी चोरी हो गई है और हमेशा क्या कि रमेश का भी इसमें हाथ है ये बगवान, क्या कह रहे हैं आप? ठीक कह रहे हैं चोरों ने रमेश को पैसे दिये होंगे आप ये बताइए, पिछले दो दिनों से रमेश कहां-कहां गया था? सर, वैसे तो वो काम पर ही जाते थे लेकिन जिस दिन वो पैसा लेकर घर आये थे उस दिन काम पर जाने से पहले कही और जाने की बात कह रहे थे काम पर? क्या नाम था उस जगे का? हाँ, वो वाइट विला, अलीबान बच्पन गेट खोलो बंगला किसका है? शैला मैडम का क्या? हाँ, साथ, यह शैला मैडम का ही बंगला है शैला मैडम का बंगला? इसका मतलब शैला रमेश को जानती है हाँ, सर, रमेश इसे बंगले पर आया था पैसे लेने के लिए और यह फरनीचर कहा ले जा रहा है? सबसे पहले आप लोग यह बताईए कि आप लोग को मेरा हार मिला जी नहीं अभी तक तो नहीं लेकिन पहले आप यह बताईए कि आप लोग किसी रमेश नाम की आदमी को जानते हैं रमेश जी नहीं फैर शोड़िये यह फरनीचर जा कहा रहा है दरेसल वो एक अबड़ यहीं रखो जरा चेक करना पसंद करेंगे चाबी का है चाबी जी नहीं वो धरसे लिए बहुत पुराना कपड़ है इसले चाबी चाबी कहीं खो गई है हमसे मैं मैं अपका पर्स दिखाए है बर्स क्यों शायद आपने इसमें रखी हो और आप बुल गई हो देखे मैं मैंने कहा ना आपसे मेरे बस चाबी नहीं है मैं सर यह देखिए यह चाबी का गुच्छा मिलाए हो तरह लगा के देखो शायद इन में से कोई चाबी हो देखिए मैं सर खुल गया यह हार यहां कैसे आया यह तो यह तो चोरी हो गया था मैं पेरा हार यहां कैसे यह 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 यहां कैसे पहुचा अब जित सर यहार चाब चोरी हो आता न वहां पे खुल के कुछ बंदे पड़े हो इस तो नहीं है सर यह देखिए कुछ लेकर्स मिले आए यह जूता किसका है यह यह तो मेरे जूते हैं यह यह तो मेरे मुंबई वाले घर में था यह कैसे आ गया अदेगे शाइला जी अपके ड़ा हो गया हार मिल गया है जूता मिला है और जूते में खुन हमें आपके पंगले की तलाशी लेनी पड़ेगी ये आफिसर ये ये सब क्या कर रहे हैं आप लोग आपने मेरे पूरी घर को तेस्टेस कर दिया है देगे शाला जी एक बज़े हो तो बताओं आपके घर से हमें इतने सारे सुबुत मिले हैं कि तलाशी तो जड़ा अच्छी तरह से लेनी पड़ेगी और वो खून जो आपके जूतों पर मिला कोई जवाब है आपके पस हां वो सर हमने बंगले को अच्छी तरह से चान मारा है सार कुछ नहीं मिला कुछ नहीं मिला ये सर ये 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 लाश यहां केसे आई सर काफी पुरानी लाश लगती है गर किसी आदमी ने गाड़ी होगी ये आप है यह पे लशम अ आनवक्षा लाश अ अ आप को क्या लगता है हम हम को जोर या खुन है जो किसी को मारके अरे अरे हम क्यों किसी को मार के अपने घर के पिछवाडे में लाश चुपा देंगे सर कंकाल के साथ साथ कुछ और भी मिलाए सर यह दिया किस तर कि खाली बोटल है सर खाली बोटल लाश के साथ यह बोटल भी गाड़ दी सर्णोंके साथ यह हार असली है यह हार असली है यह हार असली है कितने बार बताओंगे यह हार असली है इसका मतलब है शाहिला जी आप रमेश को जानती है और इस हार के चोरी में आपका भी हाथ है देखिए मैंने आप लोगों से पहले भी काहा है कि मैं किसी रमेश को नहीं जानती हूँ और और मैं ये भी नहीं जानती हूँ कि यहार पेरे कबड में कहा से आया है शैलाजी, रिशीटा ने बसी कही बताक दिया है रिशीटा ने? जियाँ शैलाजी, आप जूटी पबलिसिटी के लिए इतना बड़ा खेल केझ सकती है तो इस हार की असली चोरी में भी भी सामिल सकती है लेखिये मैं मानती हूँ कि गिया की पबिसिटी के लिए मैंने हापकी ऑफिसर की जेब में वो ब्रेसलेट सबरदस्ती रखवा दिया था लेकिन यहार कबड में है यह बात मुझे बिल्कुल नहीं मालूम थी आपी सोचिए मैं अपना इतना कीमति हार कबड में क्यों रखवा हूंगी पॉबिसिटी और क्या देखे मैं अपलोग प्लीज मेरा विश्मास कीजे मैंने इसा कुछ नहीं किया है और वो लेटर्स वो कहां से आया कबड में वो मुझे नहीं मालूम और ये लाश ये लाश कहां से आई आपके बंगले में वो भी मुझे थी सवनुके साब अगर आपकी इजाज़त हो तो इस कंकाल के बारे में थुड़ी बातचीत कर ली जाए विजित इसमें बातचीत की क्या जुरूत है जब एक अंका आलेक आदमी का है जिसकी हाइट पांट फूट दस इंच थी और ये तीस साग का था जब भी मरा ऐसा लगता है के मरने के बाद भी खूनी लगादार इस पर वार करता रहा है जहरा पूरी तर से खराब हो चुना है मतलब इसका चेरा निभा सकता है मथ किस कवाजे से हुई है ज़े पर चोट की वज़े से नहीं विसके माथ हुई है साइनाइट की वज़े सप को जब और यह तो बद पूछा कि इस बात मुझे कैसे पता चलिए अ सब कैसे मालुम हुआ मत पूज़ कावेरी, बिना मतलर में टेड़े बजाएंगे यह इसमें साइनाइट मिला हुआ है और इस बॉटल में हमें कुछ ऐसे पार्टिकल्स मिलें जिसे पता चलता है कि इसमें थोड़ा साइनाइट अभी भी बाकी है और यह साइनाइट बीस साल पुराना क्या, वीच साल? प्रज़ जसाम सुआ से बीस साल पहले मना DIRECTOR SNOW है फ्रॉट इंवालभी बेटा कैसे हो MP zas नमस्ते का है तुमारी मां? मां, मन समयन मैं अभी बनाती है मां? मां देखों कॉनन आया है? ACP साहब ACP साहब? और भ्योन een नमस्ते नवस्य बैंजी, बस पासी से गुजर रहा था, सोचा आप लोगों से मिलकर जाए ये मेरे CID टीम के मेंबर्स है ये है इंस्पेक्टर अभिजीत और ये है सब इंस्पेक्टर कावी तो इसे माजी दिखाई नहीं दे रही है तबियत कैसी है उनकी जी वो अश्या मैं हब तक चू पैठी हूँ इसका मतलब ये नहीं कि तू इस जयजे आदमी के साथ बात करें जिसने तेरे पते को छूटे इल साम में जेल पिजवाय था माजी आज मेरा बेटा यहां होता तो इन लोगों के आगे हाथ नहीं पहलाने बढ़ते है देखे माजी आप मेरी निवारा हूँ मैं यहां रोहित के लिए आता हूँ रोहित के लिए आता हूँ रोहित की चिंता आप छोड़ देजिए बाप को दजेल बेजवा दिया माजी मैन आपसे कितनी बारका है इस बात का जिकर मत कीजिए आप जानते है ना रोहित इस बारे में कुछ नहीं जानत अगर इसे पता लगेगा तो कितना बुरा लगेगा यह खूना औरेशिक दो चीजें ऐसी है जो कभी चुपती नहीं है सर जिसने भी इसे मार के काड़ा होगा उसे सपने भी कभी नहीं सोचा होगा कि 20 साल के बाद कोई इसे खोद के निकाल लेगा कभरी यह मानता हो कि इसने सोचा नहीं होगा लेकिन उसी यह जरूर मालूम था कि खोदा नखास्ता यह लाश अगर किसी को मिली तो इसकी पैचान आसानी से ना हो सके इसलिए इसका मूद तोड़ तोड़ के हलवा बना दिया है और बदर में से भी सारी चीज़े निकान दी गई है एक गल्दी और कि उस खुनी ने वो साइनाइट की बॉटल उसने वो साइनाइट की बॉटल वहीं फेक दी उसने अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि 20 साल बाद डॉक्टर सालूं के नाम का कोई आदमी आएगा जो देखते ही बता देगा कि उस सूखी वी बॉटल में साइनाइट था और सर खुनी अपने निशान को भी तो बरबाद नहीं कर सका कौन सा निशान वहीं सर जो उसके क्लेफ पे था गड़ा करेक्ट तो लावन्या तुम और युए के काम करो पिछले उननीस भी साल में जितने भी लोग गाया पर उन सब की लिस्ट बना और देखो उनमें से किसके ठुड़ी पर गड़ा है ठुड़ी पे चिन पे चिन पे पर नशा जो गड़ा है यह से सब को टाई कर यो कि जांगी सफ इंखर शाला के ड़ना नофदकर मारूब यह साद नियुक्त आशनी का बांग अ जानी आरू मतला नोमें साथ लोगों के नाम मिले हैं शुरिते हागे अगने मेंने उसके बाइस जिसके नमें और चिन पर के फिर इसका नाम है प्रीथम सुर इस एक प्रीथम के चोरी का एफ सिस्टागा था छोल जड़ाल है ने एक टार में प्र हृप है, ते जिदे में और प्रकेश बेटी शायला का डाइमंड निकलेस चूरी हो गया उसके बाद में वो निकलेस जूते में मिल गया वो निकलेस जूते में मिल गया जो वी साल पहले हुआ वी साल बाद वही हुआ फिर से मतलब सर, वो नेकलेस, वो लाश, ये शाइला, ये शाइला के डाड़ी ये सब आपस में जुड़े हो है, सब मुझे तो लगता है कि उस आदमी का खून शाइला के डाड़ी ने करवाय होगा, अभी जी देख काम करो, तुम दया और काविरी इस शाइला के घर चाहो, उसे ज अबमने के तो, कुछ से क्यों कर रहे अप अचाना कि इतना काप में क्यों लगी पी इटम के नाम से, मैंफ मैंका काप मैं मैंने काप मैं मैं और क Jug आपके हार चुडाने का इल्जाम आपके ड्राइवर के उपर लगाया गया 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 हुआ है जो लाश आपके बंक्रों में से मिली है वो सी प्रित्व की है और श्याद आपने है उसका खून कर जिसे कड़ सकती हूँ मैं तो इससे प्यार करती थी हाँ मैं और प्रित्व इक दूसरे से प्यार करती थे और हम दो लुभाग के शादी करने वाले थे मैं नहीं चाहती थी कि ये सच्चा ही का पता किसी को भी चले इसलिए उस दिन जब आप लोगों ने अलमारी की तलाशे ली तो तो मैं घबरा वही थी क्योंकि वो लव लेटर्स प्रीतम ने और मैंने इक दूसरे को लिखे थी तो फिर खून किया इस तरी आपने मिस्टर इशान आपके बास तो अखून करने की वज़े भी है नहीं इनोंने कुछ नहीं किया है इजे तो मेरी जिंदगी में उसके बाद आए है हो सकता है इनोंने वो लेटर्स देख लिए हूँ देखिए आप लोग इतना गंदा इल्जा मुझ पर मत लगए हैं मैं पहले यह सब सुनकर बहुत शॉक्त हूँ अगर इशान और शाहला सच बोल रहे हैं तो पर इस प्रीतम का खौन किया किसने है लगता है यह शाहला सच बोल रही है अगर यहार ऐसे ही चुरी हो था बीज साल पहले तो फिर शाहला वही बात करके अपने आपको क्यों फरताएगी तो जैसे घरवालों को मालूम हुआ कि शाहला ड्राइवर के साथ भागने वाली है उन्होंने उसकी शादी करवा दी फटा पड़ जैसे एक बात साफ ऐसर घरवालों ने ही ट्राइवर को मरवाया है दो बाते हैं दया एक तो खून किया किसने दूसरा वो हार चुराया किसने और एकदम वैसे ही वापस लाके रख दिया जैसे बीस साल पहले हुआ था क्यों? क्यों? तो यह तो सोचना है कि क्यों जिससे शाहला के इजद कर जूलूस निकालना होगा वहीं करेगा ये का हाँ कोई शाहला से बदला ले रहा है जरूर कोई बदला लेना है पर कौन हो सकता है सर कहीं कोई प्रितम की मौत का बदला तो नहीं ले रहा है हो सकता है पर ये कोई प्रितम का रिश्यदार ही करेगा कोई ऐसा रिश्यदार जो बीस साल तक चुप रहा और अब अचानक उठ खड़ा हुआ है और यह जो भी कोई है वो जरूर शायला के बारे में सब कुछ जानता है वो इनके आस पास का ही कोई है सर अब हम उसे डूनेंगे कैसे? विवेक डियने, डियने करके सब का डियने करवा हमारे पास प्रितम की लाश है जिसका भी डियने प्रितम की लाश के डियने के साथ मैच होता है वही उसका रिष्टेदार है सर मुझे रिपोर्ट है बीस साल पहले वाली उसमें प्रितम का अड्रेस तो हो गई नावन्या, वो रिपोर्ट लाओ, दिखो उस पर अड्रेस है किया ये सर, आपको लगता है, पीस साल बाद भी कोई रह रहा है मापे सर, एड्रेस मिल गया नमस्ते माजी आप लोग माजी, हम लोग सी आईडी से हैं, आप से थूड़ी बात चीत करनी थी आप प्रितम को जानती है मैं उसकी सास हूँ सास? प्रितम की सास? सास का मतलब है प्रितम की शादी हो चुकी है प्रितम बहुत थी घटिया आत्मी था उसने मेरी बेटी से शादी की और उसे बहुत दुख दिया वो ऐसी बिमार हो गई कि अब तक ठिक न हो पाई क्यों? आप अब खोदी जाकर देख लीजिए प्रितम के बारे में कुछ बात करने आए प्रितम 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 रिखा जी, आप आपके पती प्रितम कहा है? आपको कुछ मालूम है? प्रितम आ तक अ. प्रितम, बैठी है पर दी नाव कर दे बैठी है तर चाहिए, तर नियुकिन अगे जब हम एक नाम तुनती है ऐसा ही जेट करने लगते है और दिन में एक बार ये गड़िया कर मरोड कर थोड़ देती है जो करती है अभी तक समझ मनिया है किसे ने खराब कर दिया मेरे पीतम का चेरा किसे ने खराब कर दिया जितने बालों के सैंपल तुम लोग लेकर काये थे उस सब लेकर जाओ केस जब कोट में जाएगा इमची ज़रूर पड़ेगी सबहर कि रख मैं और वो जो लड़कियों के बाल दिये थे डेनेटिस के लिए वो भी कर दिये बाई सब कर लिए तो फिर देर किस बात किया है बताईए ना कौन सा आदमी यह लड़की है जो प्रितम का रिष्चेतार है मैं बता दूशे अगर लिख के बतानी क्या जरूत है ऐसी बता दो कि लिख इसले रही हो सर क्योंकि यह नाम पढ़ने के बाद कर यह आपको यह ना लगे कि मैं जूट बोलता हुए यह तो हुआ है यह सच है यह सच है यह ने टेस्ट कभी जूट नहीं बोलता है कि विश्वास ही नहीं होता है जिन्दगी इसी का नाम है मेरे दोस्त जा पकड़ों से हमारी जिन्दगी में हाल ही में कुछ दर्दनाक बाते हुई है मैं जाहती हुँ कि हम उन सारी बातों को भुला कर आगे आने वाली अच्छी बातों बड़ देहनते हुए जैसा कि आप सब जानते है कि मेरी बेटी दिया कि कल फिल्म रिलीस होने बाली है आप सब सी अई उमीद करती हूँ कि आप लोगो फिल्म बहुत पसंदाए कि यह आ कि आप लब कोई बुरी खाबर में जड़ेगा प्लीज कल का दिक बहुत अच्छा जी फॉरेंसे के रिकोड़ आ गई है देखिए हमें पता चल चुका है प्रीतिम का वो रिष्टेदार कौन है जो इतने सालों तक छुपा हुआ था और रिष्टेदार है तिया चाहा मैं? हां यह जी प्रीतम की बेटी है वाट? यह जी क्या वख्वास कर रहे आप लोगको? तेके तेने रिपोर्ट में जो कुछ है हम भही आपको बता रहे हैं मैं किसी प्रीतम की बेटी नहीं हूँ मैं मैं सब अपनी ममा और अपने पापा की बेटी हूँ मैं किसी प्रीतम की बेटी नहीं हूँ तो क्या डियने रिपोर्ट जुट बोल रहे है? जी हां आपकी डियने रिपोर्ट जोटी है यह जरूर आम लोग कोई सांसिश है जी नहीं, डियने की रिपोर्ट कभी जूटी नहीं होती नहीं मैंने डर के मारे CID को अपना DNA संपल दिया ही नहीं था मैंने लोगों से जूट बोला था क्या जूट बोला था? यही कि वो संपल मेरा है तो फिर वो संपल था किसका? उसका? अधे मैंने ही किया है ये सब कुछ मैंने ही रमेश को पैसे दीये थे वो हार चुडाने के लिए जो जूते और फारिश पकूर था वो मैंने ही डाला था क्योंकि मैं इस आरत से बतला लेना चाहते दिया इसने मेरी और मेरी मा के जिन्दगी बरबात कर दी मेरा बाप शादी शुदा होते हो भी इस आरत के चक्कर में पढ़ गया क्या? प्रीतम? शादी शुदा? इतना बड़ा दोगा? इस रात मेरा बाप शाइला के साथ भागने वाला था? मेरी मा ने साइनेट खिला का मारा था मेरे बाप को ले चलो से अमा ये क्या है? एब बुर्वार ऐसा क्यों क्या रोइज मेटा? अब हमारा क्या होगा? प्रीतम?